हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। गाइज हम लोग पढ़ रहे हैं some basic concept of chemistry और आज इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है जो कि एक्चुअली बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका नाम है मोल। आप कह सकते हो उसको मोल कॉन्सेप्ट। देखो आपने पूरे चैप्टर में सारी चीजें पढ़ी जैसे कि mixture, types of mixture, okay, then pure substance, matter and all, ये सारे क्लासिफिकेशन, उसके बाद physical properties, chemical property of matter, you know SI units and सारी चीजें। अब हमारा आखिरी टॉपिक इस चैप्टर से बचा है, that is mole concept और अ मोल। ठीक है दोस्तों, आपने एसआई यूनिट भी पढ़ा है इसी चैप्टर में, ओके, बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज और फंडामेंटल क्वांटिटीज, और उसमें uh, उसके एसआई यूनिट्स जैसे one of the basic fundamental quantities amount of matter, और अमाउंट ऑफ मैटर का एसआई यूनिट क्या है दोस्तों? मोल है। ठीक है, अमाउंट ऑफ यूनिट का, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का एसआई यूनिट क्या है? मोल। तो गाइस मोल ऐसे लिखते हैं और उसको सिंबल है एम ओ एल। तो गाइज यही चीज आज समझ लेंगे हम लोग कि एग्जैक्टली मोल क्या होता है किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस का। ठीक है, तो गाइज मैं शुरुआत कर लेता हूं डेफिनेशन के साथ। ठीक है, पहले डेफिनेशन लिखता हूं और उसके बाद उसको प्रॉपरली एक्सप्लेन करता हूं कि एग्जैक्टली क्या है। और द गाइज ये ये वीडियो बहुत आसान, बहुत अच्छे से ध्यान से आप देखना, because in this video जो भी चीजें हम लोग करेंगे ये आपको 11th स्टैंडर्ड में ही नहीं बट आपको 12th स्टैंडर्ड में भी काम आने वाली है। कैसे? क्योंकि बहुत बार हमें you know number of moles of a substance दिया होगा, वहां पे you know वो फॉर्मूला यूज करके हम लोग उसका मास में कन्वर्ट करेंगे, या फिर कभी कभार मोलार मास एंड मास दिया होगा उसको नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना होगा। 11th में ही नहीं बट यही सारी चीजें I think मैं तो कहता हूं जब तक हम केमिस्ट्री पढ़ेंगे लाइफ में तब तक ये मोल कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है हमें। ठीक है, तो 11th स्टैंडर्ड का जो इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है जहां पे हम लोग ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज केमिस्ट्री से रिलेटेड पढ़ने वाले हैं आज के वीडियो में। ठीक है, तो शुरू करते हैं फिर। मोल, मोल क्या होता है दोस्तों? One mole is the amount of a substance is the amount of a substance that contains as many entities or particle there are one mole is the amount of a substance that contain as many entities or particle as there are atoms in exactly 12 gram of C12 isotope, ठीक है, 12 ग्राम ऑफ C12 isotope. अब यहाँ पे 12 ग्राम को चलो मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर लेता हूँ। ओके, ये 12 ग्राम ऑफ कौन सा वाला C12 को भी या हाईलाइट ही कर लेते हैं, C12 isotope. अब बच्चों C12 isotope को क्यों लिया है? कार्बन का आइसोटोप्स होता है, एटॉमिक नंबर सेम होता है, मास नंबर डिफरेंट होता है, उसको आइसोटोप्स कहते हैं, ठीक है। अपने एवरेज एटॉमिक मास के वक्त भी लिखा देखा था, C12, C13, C14, ये तीन आइसोटोप्स है कार्बन के। तो कार्बन का C12 ये आइसोटोप क्यों लिया है? Because iso इसका मास जो है 12 ग्राम, ये स्टैंडर्ड माना जाता है, that is fix. Okay, ये you know ये कह सकते हैं कि ये चेंज नहीं होगा या फिर इसमें कोई आ, से फॉल्ट नहीं है। सो ये 12 ग्राम ऑफ आइसोटोप्स ही लिया जाएगा और उस 12 ग्राम में जितने भी नंबर ऑफ पार्टिकल्स है उतने पार्टिकल्स के लिए कोई भी दूसरा सब्सटेंस जिसका उतना मास होगा उसको हम लोग वन मोल सब्सटेंस कहेंगे। देखो वापस से डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है exactly. One mole is the amount of a substance that contains as many entity or particle as there are atoms in exactly 12 gram of C12 isotopes. इसका मतलब क्या है दोस्तों कि एक मोल यानी इतना मास होगा, ठीक है, वन मोल यानी इतना मास होगा, ओके, जिसमें इतने पार्टिकल्स और एंटाइटीज होंगे जो कि कितने में होंगे, 12 ग्राम कार्बन आइसोटोप्स में होते हैं। यानी 12 ग्राम के कार्बन आइसोटोप्स में जितने भी कार्बन एटम होंगे, राइट, उतने ही नंबर ऑफ पार्टिकल्स किसी दूसरे सब्सटेंस के जिसमें भी वो मास में होगा उसको हम लोग वन मोल सब्सटेंस कहेंगे, ठीक है। चलो एक और थोड़ा सा आसान इसमें चले जाते हैं, हम लोग एग्जाम्पल ले लेते हैं कार्बन का, ठीक है। चलो समझ लेते हैं कि कार्बन में एग्जैक्टली कितने कार्बन एटम्स होंगे, I mean to से 12 ग्राम कार्बन में कितने कार्बन एटम्स होंगे, ठीक है। तो I will start over here. चलो, number of carbon atoms, number of carbon atoms in 12 gram, ठीक है, number of carbon atoms in 12 gram C12 isotopes, C12 भी कंप्लीट लिख ही देते हैं, C12। अब बच्चों पहले तो हमें लेना पड़ेगा that is atomic mass of C12 isotope. Atomic mass कितना है दोस्तों, वो है 12, ठीक है, divided by the mass of one carbon atom, ठीक है। मास तो जो एटम जो भी है बच्चों वो तो बहुत ही छोटा होता है, उसका निग्लिजिबल मास है। कार्बन का मास कितना है, 1.992648 into ten to minus twenty three, ठीक है। तो एक कार्बन एटम का मास 1.992648 into ten raise to minus twenty three, ठीक है। ये एक कार्बन एटम का मास है, कितना, Four eight into ten to minus three. अब बच्चों 12 divided by one point nine nine two six four eight into ten to minus twenty three कर लो तो आपको एक नंबर मिल जाएगा, ये होगा six point zero two two one three six seven into ten raise to twenty three. तो गाइज ये नंबर ऑफ कार्बन एटम, ठीक है, ये कितने होंगे, number of carbon atoms in 12 gram of C twelve isotopes, ये फिक्स हो जाएंगे बच्चों। क्या है ये, six point zero two two thirteen six seven into ten to twenty three, यानी आप सिंपली ये चार डिजिट इनिशियल ले लो, कितना है six point zero two two, into ten to twenty three. अब इस बच्चों इस पर्टिकुलर नंबर को क्या कहते हैं, इस नंबर को एक कांस्टेंट नंबर कहा जाता है जिसको कहते हैं एवोगैड्रोस कांस्टेंट। ठीक है, क्या कहते हैं दोस्तों, इसको कहते हैं हम एवोगैड्रोस कांस्टेंट। ठीक है, चलो ये नोट कर लेते हैं, एवोगैड्रो कांस्टेंट। हाँ जी, क्या कहते हैं उसको, एवोगैड्रोस कांस्टेंट। तो 12 ग्राम कार्बन में, 12 ग्राम कार्बन का जो आइसोटोप्स है, ओके, जो उसका एटॉमिक मास है, उसमें कितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स होंगे, कितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स होंगे, इतने नंबर, कितने, six point zero two two one three six seven into ten to twenty three number of carbon atoms. समझ में आ रहा है चीज? ओके, तो देखो एक चीज समझ लो कि पहले डेफिनेशन साइड में रखेंगे, पहले इतना बात समझ लो कि 12 ग्राम का कार्बन ले लिया हमने और उसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने हैं वो कैलकुलेट कर लिया। ठीक है, समझ में आ गई बात, कितना लिया कार्बन एटम, 12 ग्राम, और उसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम्स कितने हैं वो ले लिया। तो 12 ग्राम कार्बन एटम्स, ये यहाँ पे नोट कर, ये, ये देख लो दोस्तों, 12 ग्राम सी ट्वेल्व आइसोटोप ले लिया, उसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम्स कितने हैं, ये फिक्स नंबर है, कितना, six point zero two two one three six seven into ten to twenty three number, बराबर है। इस नंबर को एक्चुअली एवोगैड्रोस कांस्टेंट भी कहा, कहते हैं दोस्तों हम लोग। ओके, तो हमें इतना कोई, अगर हमारे पास अभी कार्बन छोड़ के अभी दूसरा कोई कंपाउंड है, समझ लो हमारे पास वाटर है या फिर हमने कॉमन सॉल्ट ले लिया, राइट। तो गाइस कॉमन सॉल्ट में या फिर वाटर में ये इतने पार्टिकल्स आ जाएंगे ना वाटर के, ठीक है, ये नंबर ऑफ एटम्स या फिर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए होता है, कितना, six point zero two two into ten to twenty three समझ लेते हैं। तो six point zero two two into ten to twenty three water molecule है समझ लो हमारे पास, तो उतना जो मास होगा, उसका जो मास होगा, समझ में आ रहा है मेरी बात, six point zero two two into ten to twenty three water molecules है, जो उन सारे नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल का जो भी वेट होगा, मास होगा, उसको हम लोग कहेंगे one mole of a substance. समझ में आ रहा है? डेफिनेशन देख लो तो और आइडिया क्लियर हो जाएगी। क्या है definition? One mole is the amount of a substance. देखो यहां पे कहा है one mole is the amount of a substance that contain as many entity और particle as there are atoms in exactly C twelve, uh, sorry, twelve gram of C twelve isotope. समझ में आ रहा है कि 12 ग्राम का कार्बन आइसोटोप ले लो, उतने जितने भी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स या फिर कार्बन एटम्स होंगे उतने ही नंबर ऑफ पार्टिकल अगर कोई दूसरे सब्सटेंस के है, और उतना जो वॉट एवर मास होगा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, उसको हम लोग कहेंगे 1 मोल सब्सटेंस। आई होप ये गाइस ये समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा डिफिकल्ट है समझना कि एग्जैक्टली क्या कहना चाह रहा है ये कॉन्सेप्ट पर्टिकुलरली, बट देखो बहुत ही, अम, आसान लैंग्वेज में, आसान तरीके से मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों कि कार्बन 12 ग्रा-, ग्राम, 12 क्यों लिया, क्योंकि एटॉमिक मास कार्बन का 12 है इसीलिए, ठीक है, तो एटॉमिक वेट 12 है इसीलिए। तो 12 ग्राम कार्बन में कितने कार्बन एटम, 6.022 into ten to twenty three carbon atom, okay. तो अगर मैं कोई भी एग्जाम्पल ले लूँ, वाटर या फिर NaCl में एग्जाम्पल ले रहा हूं, तो इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे ना उस पर्टिकुलर सैंपल के। आपने वाटर एग्जाम्पल ले लिया, 6.022 1367 into ten to twenty three water molecule है समझ लो एक बॉटल में या फिर एक, एक फ्लास्क में, तो वो जो इतने पार्टिकल्स के वाटर मॉलिक्यूल है उनका उस वाटर का जो मास होगा, उस वाटर का जो वेट होगा, वो वेट जो है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस माने 1 मोल ऑफ सब्सटेंस, उसी को कहते हैं हम लोग क्या, 1 मोल ऑफ सब्सटेंस। समझ में आ रहा है कितने मॉलिक्यूल, 6.022, आप 1367 मत ऐड करना उसमें, 6.022 into ten to twenty three molecules. तो कोई भी मॉलिक्यूल है, कोई भी सब्सटेंस है, 6.022 into ten to twenty three molecules है, उतने मॉलिक्यूल का जो मास होगा that is called as 1 mole substance. समझ में आ गया? Whatever 6.022 into ten to twenty three molecules है कोई भी किसी भी पर्टिकुलर सब्सटेंस के, उसका जो मास इक्विवेलेंट होगा that is called as 1 mole substance. समझ में आ गया दोस्तों? क्लियर हो गया? आपको डेफिनेशन याद रखनी है। 1 mole is amount of substance that contain as many entity और particle as there are atoms in exactly 12 gram of C twelve isotope. ठीक है, और ये कैलकुलेशन करने की बात नहीं है, बट ये बच्चों नंबर आपको याद रखना पड़ेगा। ये that is 6.022 into ten to twenty three, that is Avogadro's constant कहते हैं बच्चों। अभी हम लोग आगे चले जाते हैं, थोड़ा सा और इसमें ऐड कर लेते हैं। नाउ कंसिडर कि आई एम हैविंग, uh, वाटर, तो भाई 1 मोल वाटर, ठीक है, 1 mole water, 1 mole water, okay, जिसका मैं मास भी लिखूंगा यहाँ पे, वो बाद में ऐड कर लेता हूं, which contain कितने मॉलिक्यूल, एक मोल वाटर है तो फिक्स नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होता है, कितने, 6.022 into ten to twenty three, six point zero two two ही ले ले रहा हूं मैं, ओके, 1367 नहीं ऐड करते, वो जस्ट 4 डिजिट लेंगे, दैट विल बी इनफ। तो it contains 6.022 into ten to twenty three H two O molecules, twenty three H two O molecules, ठीक है, 6.022 into ten to twenty three H two O molecule, ठीक है। अब ये कितना मास होगा, 1 मोल ऑफ वाटर यानी कितना मास होगा बच्चों, okay, what is the molecular mass of water, हमने लास्ट लेक्चर में, लास्ट वीडियो में मॉलिक्यूलर मास पढ़ा था, okay, sum of the atomic masses of the element, बराबर है। तो atomic mass of water is 18, तो ये उसका वेट हो जाएगा बच्चों 18 ग्राम, यानी आपने 18 ग्राम वाटर ले लिया, आपने 18 ग्राम वाटर वे कर लिया, इसका मतलब ये क्या है, वो रिप्रेजेंट करेगा वन मोल ऑफ वाटर। समझ में आ गया, वो कितना होगा, one mole of water. And वो वन मोल ऑफ वाटर में कितने वाटर मॉलिक्यूल्स होंगे, six point zero two two into ten to twenty three water molecule. समझ में आ रहा है दोस्तों? उसी तरह से चलो एक और एग्जांपल चल ले लेते हैं हम लोग। मेरे पास है, कंसिडर करो one mole of NaCl, sodium chloride, उसका मास मैं बाद में लिखता हूं, चलो उस वो, वो कैलकुलेट करने के बाद, बट जस्ट सी कितने पार्टिकल्स होंगे, ये फिक्स नंबर होगा six point zero two two into ten raise to twenty three NaCl molecule. अब मोलार मास कितना है NaCl का, NaCl का एटॉमिक मास है बच्चों 23 प्लस क्लोरीन 35.5, मतलब ये कितना आ जाएगा 58.5। यानी आपने बच्चों 58.5 ग्राम NaCl ले लिया, समझ में आ रहा है? ओके, 58.5 ग्राम NaCl ले लिया तो वो बन जाता है हमारे लिए वन मोल NaCl। ठीक है, 58.5 ग्राम NaCl आपने वे कर लिया कॉमन सॉल्ट, वो बन जाएगा हमारे लिए वन मोल ऑफ NaCl। और उसमें कितने नंबर ऑफ NaCl molecule है, six point zero two two into ten to twenty three number of NaCl। समझ में आ रहा है दोस्तों? ठीक है, और चलो कोई एग्जाम्पल और ले लेते हैं, ऑक्सीजन गैस या एनीथिंग, तो आप, आप ये एग्जांपल ले लो या फिर नंबर ऑफ एटम्स वाला कोई एग्जांपल ले लो, that is okay. तो ये दो एग्जांपल भी इनफ हो जाएंगे। But each and every molecule और ईच एंड एवरी पार्टिकल्स, उसके जो एटॉमिक या मॉलिक्यूलर मास होगा एलिमेंट का या फिर मॉलिक्यूल का, राइट, तो वो आप ले लेंगे, will represent one mole substance and वो हो जाएगा six point zero two two into ten to twenty three. जैसे कि चलो ग्लूकोज एक और ऐड ही कर देता हूं मैं यहाँ पे, ग्लूकोज मॉलिक्यूल है समझ लो, ग्लूकोज वन मोल ग्लूकोज, ठीक है दोस्तों, वन मोल ग्लूकोज। अब उसका मोलार मास कितना है, उसका मोलार मास है 180 ग्राम, ठीक है, ग्लूकोज का मोलार मास 180 ग्राम, यानी आपने 180 ग्राम ग्लूकोज पाउडर ले लिया समझ लो, ठीक है, 180 ग्राम ग्लूकोज पाउडर ले लिया, वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, वन मोल ग्लूकोज, और उसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं दोस्तों, fix six point zero two two into ten raise to twenty three glucose molecules. Okay, अब आपने देख लिया कि यहाँ पे H two number of molecules fix है, NaCl के या फिर ग्लूकोज के मॉलिक्यूल फिक्स है, बट और वो water one mole, even NaCl one mole, even this one glucose one mole. अब बच्चों यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखनी है कि ये एग्जैक्टली, ये एग्जैक्टली मास कितना है। देखो मास हर एक कंपाउंड का अलग-अलग होगा, 18 ग्राम है, 58.5 ग्राम है या फिर 180 ग्राम है। तो गाइस ये मास डिफरेंट है, okay, but number of moles of substance same है, क्योंकि हर एक कंपाउंड का मोलार मास डिफरेंट होता है दोस्तों, ठीक है। इसीलिए आप ये मत समझना कि ये मास डिफरेंट है तो ये मोल्स ऑफ सब्सटेंस डिफरेंट हो गया, because one mole of substance is related with molar mass. Okay, molar नहीं कह सकते actually, molecular mass. One mole of a substance is related with molecular mass. मैंने वाटर का मॉलिक्यूलर मास ले लिया, NaCl का मॉलिक्यूलर मास ले लिया, ग्लूकोज का भी मॉलिक्यूलर मास ले लिया, वो रिप्रेजेंट करेगा one mole of a compound, और वो उसमें फिक्स नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे, वही ये डेफिनेशन कह रही है। देखो, 1 mole is the amount of a substance that contain as many entities or particle as there are atoms in exactly 12 gram of C12 isotopes. समझ में आ रहा है दोस्तों? क्लियर हो गया? अंडरस्टूड? ओके, तो गाइस ये हो गया कॉन्सेप्ट 1 मोल सब्सटेंस का। इसके रिलेशन में बच्चों हमें एक, अ, ये भी रखना है, आई मीन टू से, अ, से फॉर्मूला भी है कि how will find out the number of moles या फिर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कैसे फाइंड करते हैं, ये सारी चीजें भी नोट डाउन कर ली। But before that one more topic will going to add over here, that is molar mass. ठीक है, उसमें हम लोग ऐड करेंगे मोलार मास, उसके बाद फिर नंबर ऑफ मोल्स का जो फॉर्मूला है वो हम लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेंगे। ठीक है, अब हमने बच्चों एक टर्म पढ़ लिया है मॉलिक्यूलर मास, अब दूसरा आ जाएगा मोलार मास। ठीक है, मॉलिक्यूलर मास तो हमने पढ़ लिया, अब हम लोग पढ़ लेंगे मोलार मास। ठीक है, अब ये molecular mass and molar mass क्या होता है एग्जैक्टली, अब देख लो। मॉलिक्यूलर मास तो हमने पढ़ लिया था, जो एच टू ओ है समझ लो, या फिर C six H twelve O six है, एच टू ओ का मोलार मास है कितना, 18, तो 18 यूनिफाइड मास ले लो तो वो बन जाएगा मॉलिक्यूलर मास। या फिर, अ, ऑक्साइल दिस वन ग्लूकोज 180, तो 180 unified mass that will become a molecular mass. तो ये तो हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो please go to the back to the channel, हमारे पास वीडियो वहाँ पे है, तो आप वो उसको कॉन्सेप्ट आप क्लियर कर सकते हो। अब चले जाते हैं ये मोलार मास क्या है। Molar mass is nothing but the mass of 1 mole of a substance in gram. ठीक है, इसकी डेफिनेशन क्या है, mass of 1 mole of a substance in gram, that is called molar mass. ठीक है, molar mass is nothing but mass of 1 mole of a substance in gram. ठीक है, क्या है, mass of 1 mole of a substance in gram, that is called as a molar mass. यानी बच्चों हमने मॉलिक्यूलर मास का यूनिट क्या रखा था, स्मॉल यू. मॉलिक्यूलर मास का यूनिट क्या रखा था, small u, that is unified mass. वही मॉलिक्यूलर मास आप ले लेंगे but in terms of gram. अगर आपने इन टर्म्स ऑफ ग्राम ले लिया तो दैट बिकम्स मॉलिक्यूलर मास। जैसे एग्जाम्पल, ओके एग्जाम्पल ले लेता हूं कि कौन सा कंपाउंड ले लेंगे, अम, से यूरिया ले लेता हूं, या चलो यूरिया कंसिडर कर लेते हैं। हम्म? यूरिया क्या है फॉर्मूला, N H two C O NH2। अब बच्चों इसका मॉलिक्यूलर फॉर्म, मॉलिक्यूलर मास कितना होगा, देखो नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ये मैं इसको ऐसे लिख लेता हूँ, N2, hydrogen कितने हैं चार, एक कार्बन है एक ऑक्सीजन है, ये आ जाएगा कितना दोस्तों, that is 14 into two plus hydrogen 1 into four plus carbon plus oxygen, ये 28 प्लस 4 प्लस 12 प्लस 6 16, ये टोटल दोस्तों आ जाएगा 60। अब आपने 60 ग्राम ले लिया, ओके, 60 ग्राम NaO, अ, यूरिया, तो ये बन जाएगा उसका मोलार मास, ठीक है, 60 ग्राम यूरिया ये हो जाएगा उसका मोलार मास। यानी मॉलिक्यूलर मास में और मोलार मास में डिफरेंस क्या है, मॉलिक्यूलर मास का यूनिट था unified mass and molar mass का यूनिट है ग्राम। बाकी जो मेथड है, जो प्रोसेस है to forms the molecular mass या फिर molar mass is the same only. समझ में आ रहा है दोस्तों? तो ये 60 ग्राम ये हो गया क्या, मॉलिक्यूलर मास। तो सेम वे हम लोग दूसरा एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे कि चलो मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ किसका, ग्लूकोज का, C six H twelve O six कितना, तो 180 ग्राम ये उसका हो गया मोलार मास, ठीक है। वाटर ले लिया आपने, ठीक है, कितना 18 ग्राम ये उसका हो गया मोलार मास। अगर मेरे पास एच टू एस ओ फोर है सल्फ्यूरिक एसिड, तो वो आ जाएगा बच्चों 98, तो 98 ग्राम सल्फ्यूरिक एसिड आप ले लो तो वो बन जाएगा उसका मोलार मास। समझ में आ रहा है? तो डेफिनेशन समझ में आ गया मोलार मास का क्या है, mass of 1 mole of a substance, एक मोल सब्सटेंस का जो मास है in terms of gram, that is called as molar mass. Understood? तो I hope आपको मोल कॉन्सेप्ट या मोल समझ में आ गया होगा। और उसमें कितने नंबर ऑफ फिक्स पार्टिकल होते हैं, कोई भी एक मोल सब्सटेंस है तो 6.022 इंटू टेन रेज टू ट्वेंटी थ्री। और मोलार मास भी समझ में आ गया होगा। अब इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन कैसे करते हैं ये समझ लेते हैं दोस्तों, ठीक है। हम अभी नंबर ऑफ मोल्स कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, तो there is a formula actually, number of moles जिसको एन से डिनोट किया जाता है दोस्तों, जिसको किसे, स्मॉल एन से। Number of moles is denoted by small n. तो number of moles is the ratio of mass of a substance upon its molar mass, ठीक है, mass of a substance upon its molar mass. तो यहाँ पे बच्चों लिख लेंगे मास ऑफ सब्सटेंस, जो भी मास होगा 1 ग्राम 2 ग्राम 3 ग्राम, divided by molar mass, molar mass of substance और अ कंपाउंड आप कह सकते हैं, ठीक है। यानी समझ लो मेरे पास 2 ग्राम वाटर है, ठीक है, मेरे पास 2 ग्राम वाटर है और उसको मुझे नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है। मुझे क्या लेना पड़ेगा, 2 gram mass, molar mass of water कितना है 18, तो 2 बाई एटीन यानी 1 बाई नाइन यानी समथिंग कितना हो जाएगा दोस्तों, that is, चलो that is one by nine है ना, ओके, तो 0.1111, 0.1111, तो 2 gram of water is equal to you know 0.1111 mole, ये नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्जन हो गया। तो ये सिंपल एक कैलकुलेशन बता रहा हूं मैं यहाँ पे, but this is the formula दोस्तों, ठीक है, ये एक, एक पर्टिकुलर फॉर्मूला, ठीक है। अब ये तो हो गया नंबर 1, तो जहां पे हमें पता चल गया नंबर ऑफ मोल्स की कैसे फाइंड करेंगे, क्या है रेशो, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है दोस्तों। मैं जैसे कहा कि स्टार्ट ऑफ द लेक्चर में जब तक आप केमिस्ट्री पढ़ेंगे ये पर्टिकुलर टॉपिक आपका पीछा नहीं छोड़ेगा दोस्तों, तो ये इसको अच्छे से समझ लो और उसके ये फॉर्मूले भी अच्छे से याद कर लो दोस्तों। तो number of moles and mass of a substance upon molar mass of a substance, समझ में आ गया? ओके, अब बच्चों कोई पर्टिकुलर मास है, समझ लो मैंने वही एग्जाम्पल ले लिया 2 ग्राम वाटर, ठीक है, 2 ग्राम वाटर। अब उसमें नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल कितना है वो मुझे फाइंड करना है, तो क्या करूंगा, उसके लिए भी एक फॉर्मूला है दोस्तों। तो चलो फॉर्मूला वो भी लिख लेता हूं, number of molecules is equal to, ठीक है, एन यानी क्या दोस्तों, number of moles into Avogadro's constant. चलो मैं पूरा लिख ही देता हूं ना, number of moles of substance into Avogadro's constant, ठीक है। अब बच्चों एवोगैड्रोस कांस्टेंट को कैसे डिनोट करते हैं हम लोग, Na से, ये N यानी नंबर ऑफ मोल्स इनटू यहाँ पे लिख देंगे Na। तो ये फॉर्मूला एक और हो जाएगा to find out the number of molecules, ठीक है। Number of molecules is equal to N, N stand for number of moles into Na, that is Avogadro's constant, ठीक है। जो ये नंबर है ना दोस्तों, ये जो नंबर है Avogadro's constant, that is denoted by Na, ठीक है, that is denoted by Na। समझ में आ रहा है दोस्तों? ओके, तो चलो ये तो दो चीज और ऐड हो गई हमें, जो कि हमें नंबर ऑफ मोल्स, अगर मेरे पास किसी भी सब्सटेंस का मास दिया हुआ है और आपको उसको नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है, आपको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, mass of substance upon its molar mass. अगर उसी मास से नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स वो कितने हैं वो फाइंड करना है, तो हम मुझे ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, N into N A, where N stand for number of moles and N A यानी, अ, एवोगैड्रोस कांस्टेंट, ठीक है। ओके, अब बच्चों ये तो सारी चीजें हो गई मास ऑफ सब्सटेंस, तो किसी लिक्विड कंपोनेंट हो गया या फिर मेरे पास, अ, से सॉलिड कंपाउंड है तो उसका मास हमें पता चल जाएगा। मे बी कोई गैसियस सब्सटेंस है और, और गैस जनरली रिप्रेजेंट करते हैं इन टर्म्स ऑफ एमएल या फिर सीएम क्यूब, यानी उसका वॉल्यूम होता है दोस्तों, तो तभी हमें उसका नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है, सॉरी। तो फिर क्या करेंगे हम लोग, एक और चीज यहाँ पे, अ, ऐड हो जाएगी दोस्तों, उसको कहते हैं हम लोग that is moles and gases, ठीक है, उसको हम लोग ऐड करेंगे मोल्स एंड गैसेस, ठीक है। तो चलो वो कॉन्सेप्ट भी लिख लेते हैं यहाँ पे, ओके, अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखनी है, जैसे वन मोल सब्सटेंस हमने मास कंसीडर किया था, every one mole of a gas, okay, और देखो एक और चीज यहाँ पे पहले तो ये समझ लो, ये, ये चीज ऐड करो, देख लो। ओके, कोई भी एक मोल सब्सटेंस है उसमें कितने molecule, 6.022 into ten raised to 23 molecule. Okay, one mole of a substance contain fix number of molecules. उसी तरह से कोई भी वन मोल ऑफ अ गैस है दोस्तों, तो वन मोल ऑफ गैस में ओके उसका फिक्स वॉल्यूम होता है, one mole gas having fix volume, और जिसको उस वॉल्यूम को कहते हैं दोस्तों 22.4 लीटर। ठीक है, कितना है 22.4 लीटर, यानी आप इन टर्म्स ऑफ एमएल ये आप लिख सकते हो 22400 एमएल। ठीक है, कितना 22400 एमएल। कोई भी एक पर्टिकुलर गैस है, समझ लो मेरे पास अमोनिया गैस है, ठीक है, कित-, कौन सा गैस है, ammonia gas, example ammonia gas, NH3 gas, तो उसका वन मोल ऑफ अमोनिया का वॉल्यूम कितना होगा 22400 एमएल। कितना होगा 22400 एमएल उसका वॉल्यूम होगा। ठीक है, तो guys one mole of any particular gas contain fix volume 22.4 litre या फिर 22400 एमएल, और ये जो वॉल्यूम है दोस्तों इसको हम लोग कहते हैं मोलार वॉल्यूम। ठीक है, इसको क्या हम लोग कहते हैं, मोलार वॉल्यूम। तो बच्चों ये भी आपको नंबर याद रखना है, जैसे आपने एवोगाड्रोस कांस्टेंट याद रखा, क्या है नंबर 6.022 इंटू टेन टू ट्वेंटी थ्री, उसी तरह से ये मोलार वॉल्यूम का भी नंबर आपको याद रखना है, क्या क्या है वो 22.4 लीटर या फिर in terms of ML it is 22400 ML। समझ में आ गया दोस्तों? ओके, तो गाइस एक मोल का गैस कितना है, मोलार वॉल्यूम फिक्स, यानी समय कोई भी example, just example I add like, uh, से अमोनिया, तो वन मोल ऑफ अमोनिया होगा, उसका वॉल्यूम कितना फिक्स 22400 एमएल। ठीक है, उसी तरह से समझ लो मेरे पास वन मोल ऑक्सीजन गैस है दोस्तों, तो one mole O two gas having that fix volume कितना double two four double zero M L. Okay, तो हर एक गैस का फिक्स वॉल्यूम रहता है, वो in terms of litre 22.4 litre and in terms of millilitre 22400 millilitre. Understood, clear हो गया है दोस्तों? ओके, अब यहाँ पे देख लो हमने क्या पढ़ा था, number of moles of substance, mass of a substance upon molar mass. अब किसी भी गैस का वॉल्यूम एक्सप्रेस करेंगे, यहाँ पे तो वॉल्यूम एक्सप्रेस किया है, तो फिर उसको कैसे हम लोग कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि अगर डेंसिटी पता होगी तभी हम लोग वॉल्यूम ऑफ अ सब्सटेंस को मास में कन्वर्ट करेंगे। अगर डेंसिटी पता नहीं है तो हम लोग कोई भी गैस का वॉल्यूम दिया होगा उसको मास में कन्वर्ट नहीं कर सकते। ओके, दैट्स फॉर श्योर। तो फिर एक और चीज हमें यहाँ पे ऐड करनी होगी, that is number of moles of a substance. ठीक है, Number of moles of gas, उसको भी एन ही कंसीडर करेंगे, is equal to volume of gas upon its molar volume, upon its molar volume. अब मोलार वॉल्यूम कितना होता है दोस्तों? मोलार वॉल्यूम तो वो है 22.4 लीटर या double two four double zero M L, बराबर है। तो तीन फॉर्मूले याद रखने हैं दोस्तों, ओके। एक तो देखो ये दो फॉर्मूले जो कि अगर मास ऑफ सब्सटेंस दिया है तो number of moles is equal to mass of substance upon molar mass, and number of molecule find करना है तो number of moles into Avogadro's constant, and अगर कोई गैस है और उसको हमें नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है और गैस का वॉल्यूम है स्पेशली और उसको नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है तो number of moles of gas is equal to volume of a gas upon molar volume, ठीक है, volume of a gas upon molar volume. And number of molecules के लिए तो वही formula, number of moles into Avogadro's constant, that is N A. समझ में आ रहा है दोस्तों? ओके, तो ये है मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, या फिर मैथमेटिकली हम लोग मास ऑफ सब्सटेंस को नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर वॉल्यूम ऑफ सब्सटेंस को नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो गाइस ये देखो आज के वीडियो में हमने जो टर्म इंपॉर्टेंट टर्म जो, आ, से आज नोट किया है, that is 1 mole. 1 mole is the amount of substance that contain as many entity और particles as there are atoms in exactly 12 gram of carbon 12 isotopes. और एक मोल सब्सटेंस में कितने एटम्स या मॉलिक्यूल्स होते हैं कोई भी सब्सटेंस के, 6.022 टू 1367, आप जस्ट रफली नंबर ले लो 6.022 इंटू टेन टू ट्वेंटी थ्री एटम्स और मॉलिक्यूल्स। तो ये सारे 1 मोल ऑफ अ सब्सटेंस और उसके ये नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स या वो फिक्स है और उसको हम लोग कहते हैं एवोगाड्रोस कांस्टेंट, ठीक है। और अब उसके बाद मोलार मास पढ़ा था, मोलार मास यानी mass of 1 mole of a substance only, ठीक है। तो कोई भी सब्सटेंस जो है उसका अगर मास ले लिया आपने इन टर्म्स ऑफ ग्राम तो वो हो जाएगा 1 मोल ऑफ अ सब्सटेंस। और molecular mass is different, molecular mass हमने यूनिफाइड मास में एक्सप्रेस किया था, ठीक है, हालांकि प्रोसेस सेम ही है। तो गाइज ये सब उसके मोलार मास, ये कंपोनेंट के, एंड ये formula to find convert mass into the number of moles, समझ में आ रहा है। एंड फाइनली एक और चीज हमने नोट कर ली आज के वीडियो में, ये मोल्स एंड गैसेस, जहां पे हर एक कोई भी एक मोल गैस है समझ लो तो उसका वॉल्यूम फिक्स रहेगा कितना, 22.4 लीटर। तो कोई भी 1 मोल अमोनिया गैस है या फिर 1 मोल ऑक्सीजन गैस है, 1 मोल हाइड्रोजन गैस है, उसका वॉल्यूम रहेगा बच्चों फिक्स, समझ में आ रहा है। और वॉल्यूम ऑफ सब्सटेंस है समझ लो तो उसको हम लोग नंबर ऑफ मोल्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे, volume upon molar mass, molar volume, and molar volume is 22.4 litre only या फिर double two four double zero millilitre. समझ में आ रहा है दोस्तों? आई होप ये सारी चीजें, mole, okay, what is molar mass, how will convert mass of substance into number of moles, how will convert volume of a substance into number of moles, ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर ली है। होपफुली गाइस ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर लाइक अच्छा होगा तो लाइक कर देना गाइस, और चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पे हमारा ये पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है गाइस। हम लोग न्यू वीडियो में एक और चैप्टर के साथ आएंगे, तब तक बाय बाय एंड टेक केयर।